Good morning friend, कैसे हो आप सभी? I hope बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी अच्छी हूँ फ्रेंड। और सब्जी बना दी है और अब रोटी बना रही हूँ। रोटी देखना मैं कैसे बनाती हूँ चूल्हे पे। आज मतलब कल सिलेंडर ख़त्म हो गया था। सब्जी तो आराम से बन जाती है उस चूल्हे में, लेकिन रोटी बनाने में बहुत परेशानी होती है। और कल इतना काम हुआ है, ये देखिए पत्थरों से डिज़ाइन भी बना दी थी वहाँ तक। ये बीच में रास्ता रखा है आने जाने के लिए और साइडों में पक्का कर दिया। और अभी आज फिर काम चालू हो गया है, तो ये आ गए हैं काम करने के लिए। और वहाँ पे जो पत्थर रखे हैं ना, वहाँ पे भी आज अभी बाकी है प्लान करने के लिए। और अब मैं बनाऊंगी यहाँ पे रोटी। तो फ्रेंड अब मैं बना रही हूँ खाना और मैं ये सब सामान बाहर ले आई थी। और पहली रोटी मैंने बना के डाल भी दी थी इस पर। और ये छोटा वाला चूल्हा ना बहुत साथ दे रहा है, इतना बड़ा वाला नहीं दिया। बड़ा वाला तो सिर्फ अभी तक लाया ना तब से एक बार ही जलाया है, और वो इतना अच्छे से जल भी नहीं रहा था। और लकड़ियाँ काफ़ी सारी लगानी पड़ रही थी उसमें, और लकड़ियाँ ना पता नहीं गीली गीली है अभी, इसलिए थोड़ी सी दिक्कत भी आ रही है चूल्हा जलाने में। और आज सिलेंडर आ जाएगा तो फिर ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, कम से कम चाय वाय सब्जी वब्जी तो उस पर बन जाएगी। पर अब मैंने सोचा है कि ये जो चूल्हा हमने बनवाया है ना, इसी पे हम खाना भी बनाया करेंगे। कभी कभार गैस पे बनाएंगे जब कोई दिक्कत होगी, बारिश वारिश होगी तो, वरना हम चूल्हे पे ही खाना बनाएंगे। क्योंकि ये रोटी ना फ्रेंड बहुत ही टेस्टी लग रही थी चूल्हे की। और सब्जी के लिए मैंने ना कुछ मंगाया, मैं आपको दिखाऊंगी अमेज़ोन से, तो वो जब आ जाएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो उसके बाद ना सब्जी और भी टेस्टी बना करेगी चूल्हे की, जो कि हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें हैं। और ऐसी चीज़ें ना घर पे मेरे पास बहुत रखी है ससुराल में, लेकिन जब हम यहाँ पे आ रहे थे तो जल्दी में इतना कुछ सामान नहीं लेके आए थे, तो इसलिए वो वहीं पे रखी है। मिट्टी के बाउल है बहुत अच्छे अच्छे, हस्बैंड लाए हुए थे। मुझे और मेरे हस्बैंड को पहले से ही इन सब चीज़ों का बहुत शौक़ है, मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाना, उसी में खाना रखना, दही वही की हांडी, वो सब मतलब। तो अभी तो मैंने अमेज़ोन से मंगा ली है, तो उसको ही मैं आपको यूज़ करके दिखाऊंगी बाद में, अभी मेरे पास नहीं आई है। और अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना फ्रेंड, तो बारिश आ गई है और मैं बैठी हूँ बाहर, क्योंकि आज अंदर काम चल रहा है यहाँ पे, तो फर्नीचर का काम भी स्टार्ट हो गया था, तो मशीनों की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। और यहाँ पे अब आपको बारिश की आवाज़ भी आएगी, तो उसके लिए सॉरी।
और ये देखिए परेशान होके ना मैंने ये मिट्टी वाला तवा हटा दिया था और लोहे का तवा ला के रखा और फिर जैसे तैसे रोटी बनाई। और यहाँ पे दूध गर्म हो रहा है, एक बार सुबह कर दिया था और अभी और कर देती हूँ। और हाँ, सिलेंडर आ गया था फ्रेंड ये टाइम पे। तो फिर गैस आने के बाद मैंने जो भैया काम कर रहे हैं यहाँ पे वर्कर्स हैं, तो उनके लिए मैंने चाय भी चढ़ा दी है। और फ्रेंड मेरे यहाँ पे सफाई वफाई सब हो रही है। और इतना इंतज़ाम करने के बाद भी देखो यहाँ पे पत्थर निकल निकल के आ रहे हैं लैंडस्लाइड की वजह से। और सारा काम करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे मैं सफाई कर रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा डस्ट वस्ट नहीं थी यहाँ पे, तो इतनी कोई दिक्कत नहीं थी गंदा होना है या फिर फर्श गंदा होगा। तो मैंने सामान हटा के और गीला पोछा लेके इसको साफ़ कर दिया था अच्छे से। और हस्बैंड बोल रहे थे मेरे सामान तो तू वापस यहीं पे रख देना, कहीं और मत रखना। और बहुत सारे ऐसे सामान थे जो काम नहीं आने वाले थे, तो वो मैंने दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दिए थे और यहाँ पे ज़रूरी सामान ही रखे थे। और ये फ्रेम ना काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, तो आज मैंने हस्बैंड को बोल ही दिया कि इसको ना आप ऊपर रख दो, काफ़ी सारी जगह इसने कवर कर रखी है। तो पहले भी ट्राई किया था लेकिन ये निकल नहीं रहा था, तो आज फिर मन बना ही लिया था इसको हटाने का यहाँ से। और ये देखिए कितनी मुश्किल आ रही है, क्योंकि ये गेट से भी बड़ा फ्रेम था, ये अलमारी के लिए था, तो अलमारी तो यहाँ से हटा दी है फ्रेंड, तो खाली यही रखा हुआ था। तो मैंने सोचा अब यहाँ पे काम भी होगा तो इसको क्यों ना हटा ही देते हैं, दूसरी जगह पे रख देते हैं। तो इसको हमने छत पे रखवा दिया था और बहुत ही मुश्किल से ये निकला था, ये देखिए। और अब थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि चैनल ग्रो कर रहा है और वीडियो डालने में अच्छा भी लग रहा है, मज़े भी आ रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स आपका, और जिन्होंने कल के वीडियो पे सब्सक्राइब भी किए हैं, लाइक भी किए हैं काफ़ी सारे, तो thank you so much again. तो बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए फ्रेंड, तो मेरा भी इंटरेस्ट रहेगा कि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेके आऊँ। और आज मुझे ना बहुत ही खुशी हो रही है, मैं बार बार हस्बैंड को बता भी रही थी कि इतने सब्सक्राइबर हुए हैं, इतने लाइक हुए हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। बस कुल मिला के कहने का मतलब ये है। और ये देखिए फाइनली ये फ्रेम निकाल दिया है हमने, तो काफ़ी सारी जगह निकल गई है। हालांकि है ना बारिश में इस पे हम छोटे मोटे कपड़े भी डाल देते थे, पर कोई बात नहीं, कहीं और रखेंगे अब। और ये सामान ना फ्रेंड कल आया था और सूट मैंने आज किया था, इसका वीडियो आज बनाया था, अभी थोड़ी देर पहले ही अभी ऐड किया है इसको। तो हस्बैंड ये सब सामान लेके आए थे, बाकी तो रखा हुआ था पर ये कुछ चीज़ें नहीं थी।
और ये नमक की थैली ना 3 लेके आए थे, तो एक तो मैंने डब्बे में डाल दी थी और बाकी 2 बची थी। हस्बैंड नमक ना हमेशा ज़्यादा ही लेके आते हैं, वो ऐसा बोलते हैं कि घर में है ना चाहे सब चीज़ें ख़त्म हो जाए, मतलब जो ज़रूरी नहीं है वो, पर नमक ख़त्म नहीं होना चाहिए, ये चीज़ कभी भी ख़त्म नहीं होनी चाहिए, इसलिए वो है ना हमेशा एक्स्ट्रा ही लेके आते हैं इस चीज़ को। शादी के बाद भी जब फर्स्ट टाइम सामान आया था तो तब भी ये नमक ज़्यादा ही लेके आए थे, तो मैंने इनसे ऐसे ही जनरली पूछ लिया था कि आप नमक इतना सारा क्यों लेके आए हो, तो तब भी उन्होंने मुझे यही बोला था। तो मुझे भी ये चीज़ जहाँ तक कि ठीक ही लगी कि हाँ सही बात है। तो बस फ्रेंड ये सब सामान आया था और इनको मैंने वापस रख दिया है इसमें। और बस आज का मेरा ये वीडियो फ्रेंड इतना ही था। तो कैसा लगा है मेरा वीडियो? और हाँ, ये आटा भी आया था फ्रेंड, इसको मैं भूल गई। Thank you.